Hello friends and my student, pharmaceutical quality assurance BP102T के इस वीडियो में हम लोग Polarography में Instrumentation of Polarography के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग जो हमारे होते हैं Polarographic Cells होते हैं उनके बारे में बात करेंगे और इसमें हम लोग जो यहाँ पे Indicator Electrodes उपयोग करते हैं, जिसमें हम लोग Dropping Mercury Electrode को यूज़ करते हैं और Rotating Platinum Electrode को यूज़ करते हैं, उनके बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे इंस्ट्रूमेंटेशन ऑफ द जो Polarography है उसके बारे में बात करते हैं, तो इसमें जो हमारा इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है उसको हम लोग यहाँ पे कहते हैं Polarographic Cell यहाँ पे हम लोग कहते हैं। तो इस कंडीशन में ऐसा अपरेटस जिससे हम लोग जो हमारा होता है करंट और जो वोल्टेज है उसका जो रिलेशनशिप होता है उसको वहाँ पे करते हैं मेजर, उसको हम लोग यहाँ पे कहते हैं एक तरह से पोलरोग्राफ वहाँ पे कहते हैं, या उसको हम लोग कहते हैं that is the polarographic cell simply हम लोग यहाँ पे कहते हैं। तो ये हमारा होना चाहिए था पोलरोग्राम ये होता है। तो इस कंडीशन में इसको हम लोग यहाँ पे एक तरह से ठीक कर लेंगे। जो हमारा ग्राफ प्रिपेयर होता है इसमें वो हमारा होता है पोलरोग्राफ, और इसमें जो हम लोग इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करते हैं वो हमारा कहलाता है पोलरोग्राम यहाँ पे कहलाता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग जो हमारे होते हैं फोटोसेल्स उनके बारे में बात करते हैं, तो उनमें हम लोग दो प्रकार के इलेक्ट्रोड को यहाँ पे उपयोग करते हैं। एक जो हमारा यहाँ पे होता है एक तरह से इलेक्ट्रोड, ये हमारा कहलाता है यहाँ पे पोलराइजेबल हमारा इलेक्ट्रोड कहलाता है, या इसको हम लोग Indicator Electrode से भी यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। और इसको हम लोग जो हमारे सेल्स हैं उसमें एज ए यहाँ पे कैथोड जिसके ऊपर की निगेटिव चार्ज होता है उसकी तरह इसको हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो हमारा इसमें होता है दूसरा इलेक्ट्रोड वो हमारा होता है नॉन पोलराइजेबल इलेक्ट्रोड, और इसको हम लोग यहाँ पे Reference Electrode भी कहते हैं। और इसको हम लोग एज ए यहाँ पे एनोड अपने जो हमारे इलेक्ट्रो हम, हमारे यहाँ पे होते हैं तो Polarographic Cells होते हैं उनके अंदर एज ए जो है हमारा एनोड की तरह हम लोग यूज़ करते हैं, और इसके ऊपर यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज होता है। तो अगर हम लोग जो हमारे Indicator Electrode होते हैं उनके बारे में बात करते हैं, तो इसमें हमारा आता है Dropping Mercury Electrode आता है और Rotating Platinum Electrode इसमें आता है। और अगर हम लोग जो हमारे Reference Electrode होते हैं उसमें हम लोग जो हमारे वो सैचुरेटेड हमारे वो कोलोनल इलेक्ट्रोड हैं उनको हम लोग अधिकतर यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारे होते हैं एक तरह वो सैचुरेटेड वो कोलोनल इलेक्ट्रोड, इनके एक तरह से बारे में हम लोगों ने पहले भी बात कर लिया है, तो इनको हम लोग यहाँ पे रिपीट फिर से वो नहीं करेंगे। हम लोग इस प्लेस पे जो हमारे Indicator Electrode है जिसमें है हमारा Dropping Mercury Electrode के बारे में डिटेल में बात करेंगे और Rotating Platinum Electrode के बारे में यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जो हमारा Dropping Mercury Electrode है उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है कि ये हमारे ड्रॉपिंग जो मरकरी इलेक्ट्रोड है उसका हमारा यहाँ पे डायग्राम है। इसमें एक हमारा सबसे ऊपर होता है that is called the mercury, वो रिजर्वर यहाँ पे होता है। ये हमारा जो है ग्लास की वो केसिंग होती है और इसके अंदर एक यहाँ पे कैपिलरी हम लोग यहाँ पे अटैच करते हैं और इसका जो हमारा वो कैपिलरी का एंड होता है यहाँ पे हमें जो हमारी होती है मरकरी की ड्रॉप जो कि इलेक्ट्रोड की तरह वर्क करती हैं उनको यहाँ पे हम लोग क्रिएट करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इसके प्लेस पे इस पे, इस प्लेस पे बात करते हैं तो जो हमारे Dropping Mercury Electrode होते हैं ये इस प्लेस पे हम कह सकते हैं वर्किंग इलेक्ट्रोड। ये हमारे एक प्रकार के यहाँ पे वर्किंग इलेक्ट्रोड होते हैं वो, क्योंकि इसमें हमेशा जो हमारी ड्रॉप्स हैं वो थोड़े-थोड़े इंटरवल पे यहाँ पे हमें फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त होती हैं कि मीन्स ये यहाँ पे कुछ इनमें हमें काम होता हुआ देखने को प्राप्त होता रहता है, जिसके कारण कि इनको हम लोग यहाँ पे वर्किंग इलेक्ट्रोड के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। और इसमें क्या होता है कि जो भी हमारी होती है मरकरी उसकी ड्रॉप हमें यहाँ पे कंटिन्यूअसली फॉर्म होते हुए अपने मरकरी इलेक्ट्रोड में Dropping Mercury Electrode में देखने को प्राप्त होती हैं। और इसमें जो हमारा वो रिजर्वर होता है उस, उसको हम लोग इस प्लेस पे उपयोग करते हैं। ये हमारा वो रिजर्वर है जिसके अंदर जो हमारा होता है मरकरी वो हम लोग प्लेस कर देते हैं। और इस प्लेस पे क्या होता है कि इसमें एक हमारा जो कैपिलरी है उसको हम लोग यहाँ पे अटैच कर देते हैं। ये जो हमारा वो कैपिलरी है वो हमारे वो रिजर्वर से यहाँ पे एक तरह से अटैच होता है। और जो हमारी होती है कैपिलरी उसका जो इंटरनल हमारा डायमीटर है वो अप्रॉक्सीमेटली 0.03 से 0.05 mm के आसपास का होता है। और इसमें जो हमारी ड्रॉप यहाँ पे फॉर्म होती हैं उनका जो इंटरवल होता है वो हमारा 1 से 5 वो सेकंड पे, हर 1 से 5 वो सेकंड पे हमें एक ड्रॉप यहाँ पे मरकरी की फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे बात करते हैं कि इसका जो हमारा एक तरह से Dropping Mercury Electrode है जिसको हम लोग D M E से, D M E से भी यहाँ पे इंडिकेट करते हैं, उसका एक हमारा यहाँ पे यूनिक जो होता है एडवांटेज वो यहाँ पे ये होता है कि यहाँ पे हमें जो भी हमारा इलेक्ट्रोड है उसकी जो हमारी होती है सरफेस उसका हमें वहाँ पे वो रिन्यूअल कांस्टेंट देखने को प्राप्त होता है। मीन्स ये हमारा पूरा इलेक्ट्रोड की तरह काम नहीं करता है, जो हमारी यहाँ पे मरकरी की ड्रॉप फॉर्म होती है वो इलेक्ट्रोड की तरह यहाँ पे काम होती हैं, एक तरह से काम करती हैं। तो हर वो थोड़ी देर पे हमें अलग ड्रॉप, अलग इलेक्ट्रोड या हमारा जो इलेक्ट्रोड है उसका रिन्यूअल यहाँ पे देखने को प्राप्त होता है। हाँ, तो अब हम लोग इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। Dropping Mercury Electrode के यहाँ पे कंस्ट्रक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो हमारा इलेक्ट्रोड होता है इसमें एक हमारा जो होता है मरकरी का वो रिजर्वर वो यहाँ पे होता है, और जो हमारा वो रिजर्वर है उससे एक हमारी कैपिलरी यहाँ पे होती है वो कनेक्टेड होती है। और ये जो हमारी कैपिलरी होती है इसका जो हमारा होता है एक तरह से कह सकते हैं कि बोर साइज या इंटरनल हमारा डायमीटर है वो टू से लेके zero point zero five M M के आसपास का होता है। और ये जो कैपिलरी है इसकी जो हमारी लेंथ है ये टेन टू फिफ्टीन सेंटीमीटर इसकी हमारी यहाँ पे लेंथ होती है। तो इसमें जो हमारा होता है यहाँ पे एक तरह से मरकरी का वो रिजर्वर है, उसकी जो हाइट है उसको हम लोग इस तरह से यहाँ पे एडजस्ट करते हैं कि हर एक से पाँच सेकंड के बाद हमें वहाँ पे एक ड्रॉप मरकरी की देखने को फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त हो। इस तरह से हम लोग जो हमारा होता है मरकरी का रिजर्वर उसकी हाइट को यहाँ पे सेट करते हैं। अब हम लोग जो हमारा Dropping Mercury Electrode है, डीएमई है, उसके वर्किंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा डीएमई होता है उसके एक तरह से बारे में बात करते हैं तो ये हमारा होता है एक तरह का कह सकते हैं पोलराइजेबल हमारा होता है इलेक्ट्रोड होता है, और इसको हम लोग यहाँ पे एक तरह से एनोड और कैथोड दोनों की तरह यहाँ पे उपयोग कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब हमें इसको यहाँ पे उपयोग करना होता है तो जो भी हमारा इलेक्ट्रोलाइट का वहाँ पे होता है एक तरह से सोल्यूशन, या जो हमारा होता है एक तरह से एनालाइट का हमारा वो सोल्यूशन होता है, उसमें हम लोग एक और जो इलेक्ट्रोलाइट है जिसके जो हम लोग यहाँ पे केसीएल को अधिकतर उपयोग करते हैं उसको यहाँ पे एक्सेस क्वांटिटी में ऐड कर देते हैं। अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी टू हंड्रेड जो हम कह सकते हैं वो टाइम्स जो हमारे सैंपल की कंसंट्रेशन है उससे पचास से वो सौ गुना वो ज़्यादा हम लोग यहाँ पे केसीएल को ऐड कर देते हैं, जिससे कि जो हमारा वहाँ पे होता है इलेक्ट्रोलाइट उसकी कंसंट्रेशन वहाँ पे काफ़ी हद तक इंक्रीज हो जाए और हम लोगों को वहाँ पे जो भी हमारा वहाँ पे है एनालाइट उसको वहाँ पे डिटरमाइन करने में आसानी हो। उसके बाद में इस प्लेस पे हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि ऑक्सीजन को वहाँ पे कम्प्लीटली एक्सपेल करने के लिए, वहाँ से एक तरह वो निकालने के लिए जो भी हमारा इलेक्ट्रोलाइट होता है उसमें हम लोग वहाँ पे एक तरह से जो हमारा होता है प्योर नाइट्रोजन या हाइड्रोजन की जो गैस होती है उसकी जो बबल्स हैं उनको वहाँ पे क्रिएट करते हैं, जिससे कि जो भी हमारी डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो वहाँ पे कम्प्लीटली एक्सपेल आउट हो जाए, बाहर वहाँ पे वो निकल जाए। तो उसके बाद जब हमारी ऑक्सीजन वहाँ से एक्सपेल आउट हो जाती है, अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि धीरे धीरे हम लोग जो वोल्टेज है उसको वहाँ पे इंक्रीज करते हैं। वो ग्रेजुअली जो हमारा वोल्टेज है उसको हम लोग वहाँ पे इंक्रीजिंग एक तरह से वोल्टेज को वहाँ पे अप्लाई करते हैं अपना जो सेल है उसके अंदर, जिससे कि जो भी हमारा वहाँ पे वो करंट होता है वो हमें फ्लो होते हुए देखने को प्राप्त होता है और उसको फिर हम लोग वहाँ पे रिकॉर्ड करने का काम करते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि ऑक्सीजन जब वहाँ पे कम्प्लीटली बाहर निकल जाती है, अब हम लोग वो धीरे-धीरे जो हमारा इंक्रीजिंग वोल्टेज है उसको वहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो जब वोल्टेज अप्लाई करते हैं तो जो भी हमारा इलेक्ट्रोलाइट का सोल्यूशन है, हमारा एनालाइट है, उसमें हमें जो है वहाँ करंट वो फ्लो होते हुए देखने को प्राप्त होता है और उसको हम लोग वहाँ पे रिकॉर्ड एक तरह से कर लेते हैं और जो हमने उस प्लेस पे एक तरह से वोल्टेज अप्लाई किया और वहाँ पे जो हमारा फॉर्म हुआ करंट, उसके बीच में एक हम लोग ग्राफ को यहाँ पे प्लॉट कर लेते हैं। और इस कंडीशन में ये जो हमारा ग्राफ होता है इसको हम लोग कहते हैं एक तरह से पोलेरोग्राफ कहते हैं। और इसके लिए जो हम लोग अपरेटस यूज करते हैं वो हमारा यहाँ पे कहलाता है पोलेरोग्राम कहलाता है। तो आसान तरीके से एक बार इसको हम लोग यहाँ पे एक तरह से फिर से वो देख लेते हैं कि जो भी हमारा इस प्लेस पे होता है, जो हम कह सकते हैं कि हमारा डीएमई है वो यहाँ पे होता है पोलराइजेबल इलेक्ट्रोड होता है। ये एनोड और कैथोड दोनों की तरह काम कर सकता है। जो हमारा एनालाइट का यहाँ पे होता है वो सोल्यूशन, उसमें हम लोग 50 से वो 100 गुना उसकी क्वांटिटी से ज़्यादा हम लोग यहाँ पे केसीएल को एक तरह से ऐड यहाँ पे कर देते हैं। उसके बाद में ऑक्सीजन को कम्प्लीटली बाहर यहाँ पे निकालने के लिए हम लोग जो प्योर नाइट्रोजन या हाइड्रोजन की गैस है उसकी यहाँ पे करते हैं एक तरह से वो बबलिंग करते हैं, जिससे कि ऑक्सीजन वहाँ से कम्प्लीटली रिमूव हो जाए। अब जब ऑक्सीजन वहाँ पे रिमूव हो जाती है तो जो हमारा होता है इंक्रीजिंग वोल्टेज, उसको हम लोग यहाँ पे वो ग्रेजुअली अप्लाई करते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो भी वहाँ पे हमारा करंट होता है जनरेट, उसको हम लोग वहाँ पे रिकॉर्ड कर लेते हैं। और जो हमने वोल्टेज अप्लाई किया और जो वहाँ पे जनरेट हुआ करंट, उसके बीच में हम लोग एक ग्राफ को यहाँ पे प्लॉट कर देते हैं। और ये जो हमारा ग्राफ है ये हमारा कहलाता है that is the polarograph. और ये जो हमारा अपरेटस है वो हमारा यहाँ पे कहलाता है पोलेरोग्राम यहाँ पे कहलाता है। तो अब हम लोग जो हमारा होता है यहाँ पे डीएमई या हम लोग कह सकते हैं Dropping Mercury Electrode, उसके जो होते हैं एडवांटेज, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका जो हमारा सबसे पहला है एडवांटेज कि इसकी जो हमारी होती है यहाँ पे सरफेस, वो हमारी वो रिन्यूएबल जो सरफेस है वो यहाँ पे होती है। मीन्स हर बार हमें जो ड्रॉप है वो फ्रेश देखने को प्राप्त होती है, बार बार ड्रॉप यहाँ पे हमारी मरकरी की बनते हुए हमें देखने को प्राप्त होती हैं। उसके बाद में क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि हमारा जो होता है इलेक्ट्रोड उसका यहाँ पे वो रिन्यूअल होता रहता है, जिसके कारण कि जो भी हमारा हम कह सकते हैं कि एलिमेंटल हमारी पॉइजनिंग हो सकती है हमारे जो इलेक्ट्रोड है उसमें, उसको हम लोग यहाँ पे आसानी से अवॉइड कर सकते हैं। ये यहाँ पे हमारा कंप्लीटली एलिमिनेट हो जाता है। जो हमारा पॉइजनिंग का इफेक्ट है उसको हम लोग यहाँ पे कंप्लीटली अवॉइड कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारा डीएमई है उसका जो अगला एडवांटेज है वो क्या होता है कि जो हमारे यहाँ पे होता है मरकरी, वो हमारे अलग-अलग जो होते हैं यहाँ पे मेटल्स, उनके साथ में एक प्रकार का अमलगम फॉर्म कर लेता है, या हम कह सकते हैं कि सॉलिड जो सोल्यूशन है वो यहाँ पे फॉर्म कर लेता है। उसके बाद में है हमारा अगला जो यहाँ पे एडवांटेज है वो क्या है कि इस कंडीशन में क्या है कि जो भी हमारा वहाँ पे होता है वो सरफेस एरिया होता है, उसको हम लोग आसानी से वहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर जो हमारी ड्रॉप है उनका हम लोग वेट वहाँ पे डिटरमाइन कर लेते हैं तो आसानी से इलेक्ट्रोड का जो हमारा सरफेस एरिया है उसको हम लोग यहाँ पे डिटरमाइन कर सकते हैं। अब हम लोग जो हमारा है यहाँ पे डीएमई उसके डिसएडवांटेजेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें क्या होता है कि इसमें जो हमारी होती है कैपिलरी, उसका जो बोर साइज है वो काफ़ी कम होता है। तो इस कंडीशन में हमारी जो कैपिलरी है उसको वो आसानी से ब्लॉक हो जाती है। तो ये हमारा इसका यहाँ पे होता है वो डिसएडवांटेज होता है। और इसमें जो हम लोग यूज़ करते हैं मरकरी, वो काफ़ी टॉक्सिक होता है, तो ये भी इसका यहाँ पे वो डिसएडवांटेज होता है। हमारा जो यहाँ पे होता है डीएमई, उसका जो वहाँ पे एरिया है वो हमें चेंज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। वो क्योंकि जो हमारी होती है यहाँ पे मरकरी की ड्रॉप, अगर उनका जो साइज है वो वहाँ पे चेंज होता है तो उस कंडीशन में जो हमारा डीएमई हमारा इलेक्ट्रोड है उसका भी एरिया हमें चेंज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में क्या होता है कि जब हम लोग वोल्टेज को अप्लाई करते हैं तो वो क्या करता है कि हमारा जो लिक्विड है उसका जो होता है सरफेस टेंशन, उसको वहाँ पे चेंज करने का काम करता है, जिससे हमें जो हमारी ड्रॉप की साइज है वो भी वहाँ पे चेंज होते हुए देखने को प्राप्त होती हैं। तो ये हमारे जो है हमारा Dropping Mercury Electrode, उसके हमारे डिसएडवांटेजेस हैं। अब हम लोग यहाँ पे Rotating Platinum Electrode के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसका हम लोग जो डायग्राम है वो यहाँ पे एक तरह से देख लेते हैं। तो ये हम कह सकते हैं कि वो नीचे से हम लोग इसको यहाँ पे वो देखते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा होता है प्लेटिनम का वायर होता है, जिसकी लंबाई यहाँ पे पाँच से छः एम एम के आसपास होती है और इसका डायमीटर 0.5 एम एम के आसपास होता है। तो ये जो हमारा है ये है हमारा प्लेटिनम का यहाँ पे वायर होता है। और ये एक हमारा जो हम कह सकते हैं कैपिलरी, उसके अंदर इस प्लेस पे यहाँ पे प्लेस होता है, जिसका कि जो यहाँ पे डायमीटर है वो छः से सात एम एम के आसपास होता है। और इसमें एक हमारा जो कॉपर का वायर है उसको हम लोग यहाँ पे इंसर्ट एक तरह से कर देते हैं। इसका जो हमारा बॉटम होता है यहाँ पे जो हमारा होता है एक तरह से कह सकते हैं मरकरी, उससे हम लोग इसको प्रॉपरली यहाँ पे सील कर देते हैं। जो यहाँ पे हमारा स्ट्रक्चर है वो कुछ यहाँ पे एक तरह से वो बेल के शेप का है। तो इस कंडीशन में ये जो हमारा वो रिजर्वर होता है, इसकी जो हमारी हाइट है वो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली पाँच सेंटीमीटर के आसपास होती है और इसकी जो हमारी टोटल लंबाई है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्कीस सेंटीमीटर के आसपास होती है। और इसके अंदर जो हमारा होता है मरकरी, उसको हम लोग यहाँ पे प्लेस कर देते हैं और एक यहाँ पे कॉपर का जो हमारा वायर है वो कनेक्शन के लिए उसको हम लोग यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं। अब हम लोग इसका जो हमारा कंस्ट्रक्शन होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इट हम लोग consist of about five M M platinum wire. तो इसमें हमारा अप्रॉक्सीमेटली पाँच एम एम का यहाँ पे प्लेटिनम का यहाँ पे वायर होता है, जिसका कि जो डायमीटर है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एम के आसपास यहाँ पे होता है। तो इसमें भी हम लोगों ने यहाँ पे एक तरह से बात किया था कि जो भी हमारा प्लेटिनम का वायर है वो पाँच से छः एम एम लॉन्ग होता है और ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एम इसका यहाँ पे जो हमारा डायमीटर है वो होता है। और इसके वो नीचे अगर हम लोग एक तरह से जो है बात करते हैं तो इसके वो नीचे हमारा स्टैंडर्ड जो होता है एक तरह से हमारा मरकरी है वो यहाँ पे एक तरह से सील्ड होता है। ये जो हमारा स्टैंडर्ड यहाँ पे होता है एक तरह से मरकरी, वो यहाँ पे एक तरह से वो सील्ड होता है और इसमें एक होल होता है जिससे जो हमारा यहाँ पे होता है वायर वो उसको हम लोग यहाँ पे पास करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है और इसमें हालांकि क्या होता है कि एक जो हमारा होता है एक तरह से हमारा वो मरकरी वो सील है, उससे एक हमारा जो वायर होता है वो हमारा जिससे हम लोग पोटेंशियल अप्लाई करते हैं उस सोर्स से वहाँ पे वो कनेक्टेड होता है। तो इस कंडीशन में इसको हम लोग यहाँ पे वो कनेक्टेड कर देते हैं और इसको जो हमारा पोटेंशियल का सोर्स है उससे हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करने का काम करते हैं। तो ये हमारा इसका कंस्ट्रक्शन है। अब हम लोग यहाँ पे इसकी जो वर्किंग है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारे Rotating Platinum Electrodes होते हैं ये हमारे Indicator Electrode की तरह हम लोग यहाँ पे इसको उपयोग करते हैं। तो जो हमारा होता है यहाँ पे एनालाइट का हमारा होता है एक तरह से सोल्यूशन, उसमें हम लोग जो हमारा KCl है जो कि इलेक्ट्रोलाइट है उसको वहाँ पे ऐड कर देते हैं। 50 से यहाँ पे वो 100 गुना तक जो हमारे सैंपल की कंसंट्रेशन है उसके 50 टू 100 टाइम्स हम लोग KCl को यहाँ पे ऐड कर देते हैं, जैसा कि हम लोगों ने Dropping Mercury Electrode में भी किया था। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग लेते हैं प्योर नाइट्रोजन गैस को लेते हैं और उससे जो भी हमारा डिजॉल्व ऑक्सीजन है उनको यहाँ पे रिमूव करने का काम करते हैं विद जो हमारी होती है यहाँ पे बबलिंग की प्रोसेस, उससे हम लोग यहाँ पे डिजॉल्व ऑक्सीजन को रिप्लेस करने का काम करते हैं, रिमूव करने का काम करते हैं। तो जब हमारी ऑक्सीजन यहाँ पे कंप्लीटली रिमूव हो जाती है तो उस कंडीशन में जो भी हमारा वहाँ पे होता है एक तरह से पोटेंशियल, उसको हम लोग यहाँ पे अपने जो इलेक्ट्रोड है उसके अक्रॉस यहाँ पे अप्लाई करते हैं और फिर हम लोग टाइट्रेशन को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। और इस कंडीशन में हम लोग जो हमारा ग्राफ है उसको यहाँ पे प्लॉट करते हैं कि हमने वहाँ पे कितना वॉल्यूम जो हमारा सोल्यूशन का है उसको वहाँ पे ऐड किया और हमारा कितना वो डिफ्यूजन का वो करंट वहाँ पे हमें देखने को प्राप्त हुआ। इनके बीच में हम लोग एक ग्राफ को यहाँ पे प्लॉट कर देते हैं और इससे हम लोग अपने टाइट्रेशन का जो एंड पॉइंट है वो डिटेक्ट करने का काम करते हैं। तो I think so instrumentation of the Polarography आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। Dropping Mercury Electrode और Rotating Platinum Electrode आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.